ये है Realme C31 और ये है Poco C31 तो आज हम इन दोनों स्मार्टफॉन की अन्बॉक्सिंग और कमपेरिजन करेंगे एक साथ नजर डालेंगे बेसिक फीचर्स लुक डिजाइन्स कैमरा पर और देखिंगे इन दोनों स्मार्टफॉन में से आपके लिए है कौन सा स्मार्टफॉन बेस्ट फर्स्ट अपॉल दोनों स्मार्टफॉन का प्राइस जान लेते हैं तो दोनों ही स्मार्टफॉन दो वेरेंट में मिलते हैं आपको 4GB, 64GB वेरेंट और 3GB, 32GB वेरेंट अभी हमारे पास 3GB, 32GB वेरेंट में दोनों मोबैल मौजूद हैं तो सबसे पहले इन दोने स्मार्टफॉन का प्राइस जान लेते हैं तो रियल्मी C31 हाली में लांच हुआ है ये रियल्मी की ओर से और ये आपको मिलता है 8999 वेरेंट में 3GB वेरेंट वहीं फोको C31, मातर 7999 वेरेंट में आपको मिलता है दोनों ही स्मार्टफॉन में आपको मिलती है 3GB RAM, 32GB का इंटरनल इस्टोरेज, रियर में ट्रिपल कैमरा, 5MP सेल्फी कैमरा, बैटरी 5000 इमेज की इसकी अलावा क्या-क्या दिया गया है दोनों स्मार्टफॉन में कास आगे हम वीडियो में देखने वाले हैं, तो बने रहे हैं मेरे साथ वीडियो में चैनल पे आए हो, फॉस्ट टाइम, और अगर आपने अभी जग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर कर दीजिए, ऐसी वीडियो आपके लिए हम यहाँ पर regular लाते रहते हैं नॉर्मल यह चारजर है, 10W का, 5V 2A की आउटपूट रेटिंग आपको इस चारजर से मिलती है, चारजर पर आपको made in India लिखा हुआ भी मिल जाता है, इसके बाद अंदर देखें तो यहाँ पर आपको white color की normal micro USB cable दी गई है, cover आपको नहीं मिलता है, आते हैं POCO C31 पर, तो स 10W का है, 5V 2A की आउटपूट रेटिंग आपको इस चारजर पर मिलती है, और यहाँ भी made in India आपको mention मिलेगा, black color के आपको इसमें normal micro USB cable दी गई है, cable की length और quality मुझे ज़्यादा बेटर लगी realme की, और यह रहे दोनों स्मार्टफोन, इने फिल, दोनों स्मार्टफोन आप आपको बिलकुल same weight और same size के लगते हैं, दोनों पर आपको drop nose display दी गई है, और scratch गाल दोनों पर लगावा नहीं मिलता है, और यह रहे दोनों स्मार्टफोन के back panel, दोनों में आपको plastic polycarbonate body मिलती है, कर्भी back panel के साथ, सबसे पहले realme C81 का back panel देखें, तो काफी unique सा यहाँ पर light reflection भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है, sunrise type का design आपको यहाँ पर नज़र आएगा, camera setup काफी unique आपको मिल जाता है, इस price range के अंदर, triple camera आपको दिये गए हैं, दो बड़े lens है, जहाँ पर mean camera 13MP का, 2MP micro और 0.3MP का आपको इसमें depth sensor camera with LED flashlight दिया गया है, fingerfin sensor आपको नज़र नही back panel देखें, तो double design आपको back panel में देखने को मिलेगी, उपर matte finish, नीचे आपको texture design, इन फे भी ridges हैं, scratches कम आते हैं, साथ में fingerfin sensor यहाँ पर दिया गया है, और focus की branding यहाँ पर की गी है, इसमें भी आपको triple camera मिलते हैं, जिसमें mean camera 13MP का, 2MP micro और 2MP depth sensor camera with LED flashlight दिया गया है, दोनों power on की दीगी है, volume rockers आपको focus c31 में right side में मिल जाते हैं, realme c31 में आपको left side में दिये गए हैं, उपर की side focus c31 में आपको 3.5 mm का audio jack मिलता है, left side में मिलती है sim tray जहां आप लगा सकते हैं, दो sim card और एक memory card, तीनों एक साथ दोनों smartphone में, और bottom में देखें, तो 3.5 mm का audio jack, realme में नी charging jack दिये गए है, focus c31 में आपको speaker grill नीचे की side और realme c31 में आपको पीछे की side दिया गया है, दोनों smartphone को हमने already boot करके रखा हुआ है, और दोनों की brightness है, उसे भी हमने full कर दिया है, तो यहाँ पर आपको करीब से दोनों smartphone की display को दिखाएं, तो ज़्यादा bright और colorful display आपको realme c31 की नजर आएगी, यहाँ पर आप करीब से भी देख सकते हैं, हला कि focus c31 में आपको colors तो अच्छे मिलते हैं, लेकिन जो brightness है, वो थोड़ी सी कम लगेगी, हला कि दोनों में आपको 400 minutes की brightness दीगी है, आइकन भी आपको different मिलते हैं, realme c31 में काफी छोटे size के icon यहाँ पर दिये ग कर सकते हैं, play store से अपनी पसंद की app डाउनलोड कर सकते हैं, दोनों smartphone में आपको 60 hertz का refresh rate भी मिलता है, इसके अलावा इन दोने smartphone के edge bezels हैं, यहाँ पर मुझे realme c31 में नीचे से ऊपर की ओर तोड़े से ज़्यादा bezels लग रहे हैं, इसके अलावा दोनों में आपको corner में बिल आपको 6.53 इंच की HD plus IPS LCD मिलती है, दोनों का aspect ratio 20 to 9, screen resolution 720 into 1600 pixel और pixel density 270 ppi की आपको c31 realme में और focus c31 में आपको 269 ppi की दी गई है, इसके अलावा height के बात करें, तो 164.7 mm के height आपको realme c31 में और 164.9 mm के height आपको poco c31 में दी गई है, तिकनस भी देख लेते हैं, तो 8.4 mm की thickness के साथ realme c31 आता है, और 9 mm की thickness के साथ poco c31 आता है, दोनों smartphone के weight में ज्यादा कोई अंतर नहीं लग रहा है, चलिए weight meter में देख लेते हैं, कितना इनका weight है, तो यह हमारा सबसे पहले हम realme c35 का weight देख लेते हैं, तो इसका weight है 193.82 gram, और अब देखते हैं poco c31 का weight, और इसका weight निकल के आता है, 194.56 gram, तो कोई ज्यादा अंतर नहीं है, दोनों smartphone के weight का, और दोनों के अंदर 5000 mm की battery लगी वी है, चलिए आप setting पे नजर डालते हैं, शुरुआत हम realme c31 से करेंगे, तो इसकी setting को जैसी हम open करते हैं, तो अंदर का जो interface है, वो normally सभी realme phone जैसा ही आप आपको देखेगा, जिसमें बीच में about phone section दिया गया है, realme UI version R edition आपको मिलता है, android version 11 दिया गया है, 1.82 GHz का octa-core processor और chipset uni SOC T612 का आपको इसमें दिया गया है, 12 mm का fabrication, graphic आपको माली C57 के इसमें मिलते हैं, इसके अलावा 3 GB RAM, LPDDR4X के आपको इसमें दिया गया है, 32 GB का internal storage, expend memory 1 TB तक बढ़ा सकते हैं, storage type UFS 2.2 का आपको इसमें दिया गया है, और अब आते हम POCO C31 की ओर, तो इसकी setting को भी open किया जाए, तो जैसे Redmi के mobile के setting का interface आपको मिलता है, वैसा ही इसका दिया गया है, क्योंकि इसमें आपको MIUI मिलता है, जिसका version 12.0.1, android version आपको इसमें 10Q दिया visualization को open करें, तो इसमें भी आपको 3GB RAM LPDDR4X की मिलती है, 32GB का internal storage, expandable memory 512GB तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं, और इसमें 12NM का fabrication, graphic power VRG 8320 के आपको समें दिये गए हैं, चलिए दोस्तों, एक छोटी सी नजर दोनों स्मार्टफोन के rear camera पर डालते हैं, तो दोनों स्मार्टफोन क color का different आपको camera में देखने को मिलता है, बाकी दोनों स्मार्टफोन के camera काफी अच्छे लग रहे हैं, clarity आप देख सकते हैं, realme C31 का zoom देखें, तो इससे आप only 4X तक zoom कर सकते हैं, यह रही इसकी 4X zoom quality, वहीं Poco C31 से भी zooming देख लेते हैं, तो इससे आप 4X से कई उपर, यानि क दुगना से भी उपर, 10X तक zoom कर सकते हैं, यह हमने 10 गुना zoom कर दिया है, zoom clarity मुझे काफी अच्छी लगी, Poco C31 की, दोनों में आपको portrait का option मिल जाता है, more setting में देखें, तो दोनों स्मार्टफोन आपको time-lapse का option देते हैं, लेकिन slow motion दोनों स्मार्टफोन ने नहीं दिया है portrait का option आपको दोनों स्मार्टफोन में दिया गया है, front selfie camera दोनों स्मार्टफोन के normal mode में on कर दिये हैं, तो यह देखिए, यहाँ पर मुझे selfie camera थोड़ा सा bright और colorful लगा, realme C35 का यहाँ पर आप करीब से भी दीखिए, हाला कि दोनों में आपको 5 megapixel का selfie camera दिया गया है, तो ज्य यहाँ पर बात करें, realme C31 की, तो अभी यह नया latest smartphone आया हुआ है, जिसमें आपको इस price range के अंदर side mountain rear finger pin sensor दिया गया है, हाला कि Poco C31 काफी लंबे time से चल रहा है अभी तक, और काफी अच्छा यह smartphone है, 8000 रुपे, मात्र 8000 रुपे के budget range के अंदर आपको यह smartphone कई अच्छे features के साथ मिल जाता है, तो दोनों smartphone अपने अपने business कोवियों के साथ आते हैं, इसमें आपकी पसंद मैटर करती है, दोस्तों आप comment box में रताइए, इन दोनों smartphone में से आपको कौन सा smartphone पसंद आया, किसे आप purchase करना चाहोगी